हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सही हमारे यूट्यूब चैनल के एकदम लेटे स्टुडियो में दोस्तों साल का आखरी सूरे गरण 26 दिसमबर को है दोस्तों साल का आखरी सूरे गरण 26 दिसमबर यानि की गुरुवार को है दोस्तो यह सूरे घ्रण पूर्ण रूप से नहीं है बलकि आन्शिक घ्रण है दोस्तो जो तिस शास्तर की भाषा में इस सूरे घ्रण को खंड ग्रास कहा जाएगा दोस्तो यह सूरेगरण भारत के कई इलाकों जैसे की करनाटक केरल और तमील नाडो में खंड ग्रास देखा जा सकेगा बाकी भागों में आशिक सूरेगरण ही दिखाई पड़ेगा दोस्तो सूरेगरण के 12 गंटे पहले ही सूतक काल लग जाएगा सूतक काल में कोई भी शुब काम नहीं करना चाहिए दोस्तो हम जानते हैं सूरे ग्रण की क्या क्या टाइमिंग से दोस्तो सूतक काल की शुरुवात सूरे ग्रण के एक दिन पहले हो जाती है दोस्तो सूतक काल का समय 25 दिसंबर को शाम 5 बजगर 33 मिनट से शुरू हो जाएगा और अगले दिन यानिकी 26 दिसंबर को सुबह 10 बजगर 27 मिनट पर खत्म होगा जोति शास्त्रियों का कहना है कि चुकि भारत में भी सूरे गरन की यह खगोली घटना देखी जा सकेगी इसलिए सूतक गरहन का प्रभाव भी लोगों पर पड़ेगा दोस्तो धार्मिक मानेताओं के अनुसार सूतक काल से लेकर गरहन काल तक के समय को मांगलिक कारियों के लिए अच्छा नहीं माना जाता है दोस्तो सूरे गरहन से पहले ही मंदरों के कपाट बंद हो जाएंगे यानि कि दोस्तों कल सुबह 10 बजकर 57 मिनट पर ग्रहन खत्म होने के बाद ही मंदिरों के कपाट शुद्धी करण के बाद दर्शन के लिए खोले जाएंगे कुछ जोति शाष्टियों का मानना है कि खंडगरा सुरे ग्रहन दोपर 12 बजकर 29 मिनट पर जबकि आशिक अवस्ता दोपर 1 बजकर 36 मिनट पर खत्म हो जाएगा यानि कि दोस्तों मूल रूप चकर सुरे ग्रहन की बात करें तो सुरे ग्रहन 10 बजकर 57 मिनट पर खत्म हो जाएगा इसके बाद आप अपने daily routine के कारे कर सकते हैं इसके बाद कुछ कारे हैं जो की शुद्धी के लिए किये जाते हैं जैसे की नाना दोना पुराने पानी को बदल कर पीने के लिए नया पानी भरना और साथ ही इसके दुष्प्रभाव को कम करने के लिए आप और भी कई सारे धर में करिये कलाप कर सकते हैं जैसे की गरीबों में दान भी बांट सकते हैं दोस्तों क्या आपने अपनी आखों से कभी सूर्गरण या चंदरगरण देखा है अगर देखा है तो कमेंट करके बताईए कि आर्पा अनुभू कैसा रहा दोस्तों अगर वीडियो आपको लीजिए धन्यवाद